सुरक्षा हटी, सियासत बड़ी, हल्ला बोल में फिर से आपका स्वागत है। आपके साथ मैं हूँ अंजना ओम कश्यप। दरअसल फैसला यह है कि एसपीजी सिक्योरिटी के घेरे से सोनिया गांधी, राहुल गांधी, प्रियंका वाड्रा को हटा दिया जाएगा और जेड प्लस सिक्योरिटी दी जाएगी।
शांति के इस पहरेदार की।
कांग्रेस पार्टी का कहना है, जिस परिवार में उन्नीस सौ चौरासी में इंदिरा गांधी और फिर उन्नीस सौ इक्यानवे में राजीव गांधी की हत्या हुई थी, उस परिवार पर जो खतरे की आशंका है उसकी अनदेखी करके सरकार और खास तौर पर मोदी सरकार अपना फैसले को थोप रही है और ये राजनीतिक रंजिश का हिस्सा है। इसी पर हम चर्चा कर रहे हैं। आइए चर्चा को आगे लिए चलते हैं। मुझे लगता है इसका जवाब आपको देना चाहिए जो बातें वो कह रही हैं। दरअसल देखिए, बड़ी तस्वीर को जब आप देखें सुधांशु जी, तो राहुल गांधी विदेश जाते थे तो नहीं ले जाते थे, ये नहीं, लेकिन ये जो इस तरह के फैसले होते हैं सुरक्षा देने के, वो एक देश के रूप में लिया जाता है क्योंकि उनकी जिंदगी को खतरा देखा जाता है और कुछ भी उनको होने की आशंका से पूरा देश प्रभावित होता है। बड़ी तस्वीर आप लोग नहीं देख रहे हैं क्या?
तो इसीलिए तो हम इसीलिए तो बड़ी तस्वीर की बात कर रहे हैं। मैं पुनः अपनी बात को रीट्रेट कर रहा हूँ, पुनः कह रहा हूँ जो मैंने पहले कहा था, सुरक्षा हटी नहीं है, उनके पास देश की सर्वोच्च सुरक्षा आज भी है, जेड प्लस।
हम्म।
एसपीजी जो केवल और केवल प्रधानमंत्री के लिए होती थी, वो अब प्रधानमंत्री के समकक्ष की सिक्योरिटी चाहते हैं, यानी वो वही सुरक्षा जो प्रधानमंत्री को मिलनी चाहिए, उतना ही बड़ा थ्रेट परसेप्शन जो देश के प्रधानमंत्री को है, और विशेषकर मोदी जी जिनके प्रति तो बहुत सारी शक्तियों के मन में क्या-क्या है वो अलग बात है। तो मैं ये कहना चाहता हूं, क्या अभी भी वो उनको इस देश की सुरक्षा एजेंसियों के इस असेसमेंट पर विश्वास नहीं है? और मैं एक और बात कहना चाहता हूं, जब जैसा अभी रंजीता जी ने कहा कि भाई अगर हम ये विषय ना होता हम कुछ और कहते, तो जो दृश्य हम देख रहे हैं आपके टीवी चैनल पे, ये बताइए उन मुद्दों को लेकर जिन मुद्दों की आपने बात कही, कभी देखा कांग्रेस को ऐसे सड़क पर आंदोलन करते हुए? सड़क पर आंदोलन छोड़िए, कभी संसद में यह विषय उठाए? नहीं। आज गांधी परिवार की सिक्योरिटी, फिर मैं कह रहा हूं, केवल वह जो प्रधानमंत्री की सिक्योरिटी है वो वाली सिक्योरिटी नहीं रहेगी, बाकी सर्वोच्च सिक्योरिटी है उसके लिए इतना बड़ा प्रदर्शन हो रहा है। तो यह स्वयं दर्शाता है कि आप जनता के मुद्दों से प्रेरित ज्यादा हैं या व्यक्तिगत जो कारण है उनसे प्रेरित होकर राजनीति अधिक कर रहे हैं।
रंजीत जी इसका जवाब दीजिए, फिर मिश्रा साहब एक सवाल लेके मैं आपके पास आऊँगी।
अंजना जी, सुधांशु जी, आप फटाफट जवाब दें कि आप राजनीतिक पार्टियों के एजेंडों के खिलाफ हैं या राजनीतिक पार्टी के एक परिवार से एक प्रधानमंत्री और एक संघ बदला लेने के लिए इस तरह की छोटी-छोटी हरकतें कर रहे हैं।
हाँ, वो कह रहे हैं बदला ले रहे हैं आप।
सुधांशु जी, फिर आपको करेक्ट करूँगी कि एसपीजी, एसपीजी सिर्फ प्रधानमंत्रियों के लिए नहीं, उससे पहले दूसरी सिक्योरिटी थी। पहले आप पढ़िए, एसपीजी बनी ही इंदिरा जी के डेथ के बाद थी और उसके साथ ही बना था कि अगर इस तरह की घटना और इस तरह का खतरा अगर किसी प्रधानमंत्री पे होगा तो इस तरह की सिचुएशन में उनकी फैमिली को भी दिया जाएगा। और फिर राजीव गांधी जी के डेथ के बाद ही पूर्व प्रधानमंत्रियों का भी नियम बनाया गया। आप बार बार जो एक बात कह रहे हैं कि सिर्फ प्रधानमंत्री, सिर्फ प्रधानमंत्री, सुधांशु जी क्या यही तो दुख का कारण नहीं है कि आज पूरे देश में सिर्फ चार लोगों के पास एसपीजी थी, जो हमारे पूर्व प्रधानमंत्री जो तीन तीन एक फैमिली से हुए, उनकी फैमिली के उनके बच्चों को, और चौथे प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी जी थे, जो कांग्रेस ने एक कानून बना के एसपीजी का अमेंडमेंट किया था कि हर प्रधानमंत्री को एसपीजी तो मिलेगी ही।
रंजीत जी, लेकिन रंजीत जी एक सवाल मैं भी आपसे पूछना चाहती हूँ, बार बार जो आप ये कह रही हैं चार लोगों को ही मिला था, तो ये क्या एक धौंस और स्टेटस सिंबल का हिस्सा बन गया था आपकी पार्टी के लिए? क्योंकि इस बात से तो इसी बात की बू आती है कि चार लोगों को सिर्फ था, लेकिन पीएम चाहते हैं सिर्फ उनके नाम पर एसपीजी रहे, सिर्फ उनको एसपीजी मिले।
देखिए,
ये स्टेटस सिंबल का हिस्सा भी तो नहीं हो सकता है ना किसी परिवार के लिए।
बिल्कुल भी नहीं हो सकता है अंजना जी, ये उनके शब्द है जिनको मैंने रिपीट किया, ये उनकी धौंस है और ये उनकी धौंस जो रैलियों में भी निकल के आ रही थी कि भैया हम तो गांधी मुक्त राजनीति देश को करेंगे। ये धमकी और धौंस कौन दे रहा है? क्या आपको लग रहा है कांग्रेस ने कभी कहा था कि हम मोदी मुक्त करेंगे या भाजपा मुक्त करेंगे? ये बार बार किसने ये धौंस और किसने ये रैलियां की थी? मैं फिर कहूंगी कि ये जो पॉलिटिकल मंडेटा के तहत आप इस तरह की जो चीजों को आप कह रहे हैं, पार्लियामेंट में आप वहां पे स्पष्टीकरण दे दें कि आखिर किस के तहत एक महीने पहले आप ही की गवर्नमेंट कह रही है कि भाई हम बहुत परेशान हैं, एसपीजी से ये खबर आ रही है कि हम बहुत परेशान हैं, राहुल गांधी जी को बहुत खतरा है चूंकि वो विदेश चले जाते हैं बिना एसपीजी के, तो ये हम बर्दाश्त नहीं करेंगे और विदेश में भी चूंकि उनको खतरा है तो एसपीजी को उनके साथ जाना पड़ेगा।
ठीक है, हम्म,
और 30 दिन के भीतर आज उनके प्रवक्ता बैठ के बोल रहे हैं कि भैया हमने क्लियर कर लिया है कि उनको कोई भी खतरा नहीं है।
हाँ हाँ, तो आप विदेश भी साथ भेजना चाहते थे एसपीजी को। एक बार एक बार जवाब दीजिए उससे पहले, ठीक है रंजीत जी। दो चीजें, दो चीजें जिस पर जल्दी से मैं क्लैरिफिकेशन आपसे चाहती हूँ। 2003 में वाजपेयी सरकार के नीचे जब अमेंडमेंट इसमें किया गया था एसपीजी एक्ट में, तो 10 साल का जो पहले पीरियड था उसको घटाया गया था रिव्यू करने के लिए कि एक साल के बाद रिव्यू कीजिए, उसके बाद से फॉर्मर प्राइम मिनिस्टर्स के प्रोटेक्शन पर आप फैसला लीजिए।
बिल्कुल घटा गया।
और दूसरा जो राहुल गांधी वाला जिक्र है, क्या विदेशी दौरों पर राहुल गांधी का एसपीजी को नहीं ले जाना एक ऐसी बात मानी जा सकती है, एक ऐसी दलील मानी जा सकती है बीजेपी की तरफ से?
देखिए, एसपीजी जो बना था, एसपीजी बना था प्राइम मिनिस्टर के सिक्योरिटी के लिए, और उसके बाद जो अमेंडमेंट हुआ तो वो था उनके जो, जो गांधी परिवार है आफ्टर राजीव गांधी डेथ, उनको भी दिया गया, एक्सटेंड किया गया।
हाँ,
लेकिन ये एसपीजी जो था, ये इनको लेके कहीं भी वर्ल्ड में आप जाए, एसपीजी आपके साथ रहेगा। इट इज़ नॉट दैट कि आप कहीं पर गए वो इंफॉर्मेशन लीक आउट हो जाएगा, उसका कोई बात नहीं। वो इटली जाते थे तो भी एसपीजी जाता था। जब तक मैं बताता हूं बिना पॉलिटिकल लिंक के, जब यूपीए गवर्नमेंट था तब जब भी एसपीजी, जब भी ये परिवार बाहर जाता था, हम लोग साथ में जाते थे बाहर में, हम लोग एडवांस सिक्योरिटी लियाजन के लिए जाते थे। लेकिन ये जो है बाद में देखा गया कि एसपीजी प्रोटेक्टिव बाहर में गए और जानबूझ करके वहां पर फर्स्ट जहां पर टच किए वहां से एसपीजी को वापस कर दिया और दिल्ली एयरपोर्ट से ही एसपीजी को वापस कर दिए। इसका मतलब है एसपीजी उनको जरूरत नहीं है।